हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटी के आइकॉन को दबाइए हमारे चैनल पर आने वाले लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट के लिए। नमस्कार, आज हमारे साथ है मिल्टन का super chill eight insulated ice pack. इसे आप ऑनलाइन ऑरेंज, रेड और ब्लू कलर में खरीद सकते हैं। ये एक साल की वारंटी के साथ आता है और इसकी प्राइस है लगभग साढ़े सात सौ से हज़ार रुपए के बीच में। तो चलिए देखते हैं। बॉक्स की बात करें तो फ्रंट साइड में कंपनी की ब्रांडिंग दी गई है। ये देखिए Milton super chill eight insulated ice pack लिखा हुआ है यहाँ पे। राइट साइड में देखें तो ये देखिए यहाँ पे कलर्स दिए गए हैं, ये तीन कलर्स में अवेलेबल है। और यहाँ नीचे में एक साइड में इसका डायमेंशन या यूँ कह लीजिए इसका आकार दिया गया है और इसकी प्राइसिंग दी गई है। दूसरी साइड में बात करें तो यहाँ पर इसका वारंटी कार्ड दिया गया है और इसमें यहाँ पे लिखा है कि इसके साथ एक साल की वारंटी आपको मिलती है। लेफ्ट साइड की बात करें तो ये देखिए यहाँ पे इसके की फीचर्स दिए गए हैं या यूँ कह लीजिए इसके स्पेसिफिकेशंस दिए गए हैं। तो चलिए बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। गर्मी के मौसम में अगर आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं, पिकनिक में जा रहे हैं या फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आउटिंग कर रहे हैं तो इस प्रोडक्ट का यूज़ आप कर सकते हैं कोल्ड ड्रिंक्स या juice या और किसी भी ड्रिंक को लंबे समय तक ठंडा रखने के लिए। तो बॉक्स के अंदर आपको मिलता है मिल्टन का super chill eight insulated ice pack. तो चलिए इसे पॉलीथीन से बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह का ये कंटेनर है। तो चलिए बात करते हैं इसके डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। इसमें डुअल टोन फिनिश दिया गया है। ये देखिए ब्लू और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन इसमें दिया गया है। अगर आप ऑरेंज कलर का खरीदेंगे तो आपको ऑरेंज और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन मिलेगा। उसी प्रकार अगर आप रेड कलर का कंटेनर खरीदेंगे तो आपको रेड और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। मटेरियल की बात करें तो ये अच्छी क्वालिटी के प्लास्टिक या फाइबर का बना हुआ है, पकड़ने में मजबूत है और इसका जो सरफेस है ये देखिए थोड़ा सा रफ टाइप का है जो इसे एक अच्छा और अलग लुक देता है। ये देखिए इसमें फ्रंट साइड में यहाँ पे कंपनी की ब्रांडिंग दी गई है। हैंडल की बात करें तो हैंडल अच्छा मजबूत दिया गया है और इसके साइड में ये देखिए लीड लॉकिंग फीचर दिया गया है। मतलब अब आप हैंडल को एक साइड करेंगे तो इसका जो ढक्कन है वो खुल जाएगा और इसे दूसरी साइड कर देंगे तो इसका ढक्कन जो है वो लॉक हो जाएगा। या यूँ कह लीजिए जब आप इसे स्ट्रेट भी रखेंगे तो भी इसका ढक्कन लॉक रहेगा। इसके लीड में यहाँ पे ऊपर में दो ये देखिए कैन होल्डर दिए गए हैं जिसमें आप अपनी कोई भी cold drink की या juice की कैन रख सकते हैं या ग्लास रख सकते हैं। तो चलिए कंटेनर को खोल लेते हैं। ये देखिए इसमें यहाँ पे फ्रेशनर दिया गया है। इसका जो माउथ है या जो मुंह है खुला हुआ है जिससे आपको इसे साफ करने में बहुत ही आसानी होगी।
अगर अंदर से इसके डायमेंशन या साइज़ की बात करें तो इसकी जो लंबाई है वो लगभग 10 इंच के आसपास है, इसकी जो चौड़ाई है वो लगभग सवा छः इंच के आसपास है और जो इसकी लंबाई है वो लगभग 9 इंच के आसपास है। अगर आपके पास कुछ इस तरह की पानी की बोतलें हैं एक लीटर की, तो आप इसमें दो बोतलें कुछ इस तरह से टेढ़ी करके रख पाएंगे। इसके अलावा अगर आप कोई juice या cold drink की कैन खरीदते हैं तो इसमें 500 ml की छः कैन आप आसानी से रख पाएंगे। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि इस कंटेनर की कैपेसिटी 7500 ml है। तो अगर आपको ये कंटेनर छोटा लगता है तो इसका एक और मॉडल आता है Milton Super Chill 30, जो लगभग इससे चार गुना बड़ा है और इसकी प्राइस है लगभग 1750 से 2000 रुपए के बीच में। तो अगर आपको ये प्रोडक्ट छोटा लगता है तो आप इसका बड़ा मॉडल भी खरीद सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि इसे यूज़ कैसे करना है। इसे यूज़ करने के लिए या तो आप बर्फ़ या आइस का यूज़ कर सकते हैं या उसकी जगह पे आप reusable flexible chill ice packs का यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप बर्फ़ का यूज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको बर्फ़ के क्यूब्स या बर्फ़ के टुकड़े इसकी सतह या बेस में बिछा देने हैं। उसके ऊपर आपको अपने juice के कैन रख लेने हैं और उसमें भी साइडों में बर्फ़ भर देना है। उसके बाद आपको इसके ढक्कन को बंद कर लेना है। इसके अलावा अगर आप बर्फ़ का यूज़ नहीं करना चाहते, क्योंकि कई बार बर्फ़ जमाने में बहुत तकलीफ हो जाती है, बर्तन ढूंढने पड़ते हैं, तो आप reusable flexible chill ice packs जो कि ऑनलाइन अवेलेबल है उसका यूज़ कर सकते हैं। उसमें क्या होता है, प्लास्टिक के छोटे-छोटे पाउच रहते हैं जो एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं और उसके अंदर पानी या लिक्विड जेल रहता है। उसको आपको क्या करना है, बस उसको आपको रेफ्रिजरेटर के अंदर ठंडा होने के लिए रख देना है और जब वो एकदम सुपर चिल हो जाए या कह लीजिए वो बर्फ़ की तरह हार्ड हो जाए तो आपको उसको निकाल के कंटेनर के नीचे और चारों तरफ बिछा देना है और उसके बीच में आपको cold ड्रिंक्स के कैन या juice के कैन रख देने हैं और उसके बाद आपको इसकी लीड बंद कर देनी है। तो इस तरह से आप बर्फ़ या reusable flexible chill ice pack दोनों का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप देखना चाहते हैं कि reusable flexible chill ice pack कैसा होता है तो आपको लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इस तरह से आप इसे दोनों तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अब यूज़ करने के लिए एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जब आपने इसमें बर्फ़ डाल दी है और आप इसमें juice या cold drink की कैन डाल रहे हैं तो वो कैन को आपने पहले ही फ्रीजर में अच्छी तरह से सुपर चिल कर लेना है और उसके बाद इसके अंदर डालना है ताकि ये लंबे समय तक इसमें ठंडी रहे। इस कंटेनर में अगर आप बर्फ़ या आइस पैक के साथ बहुत ही ठंडी cold drink को रखते हैं तो ये चार से पाँच घंटे तक तो उसे बिल्कुल ठंडा करके रखता है और उसके बाद जो उसकी कोल्डनेस है वो धीरे-धीरे कम होती है। मतलब ये समझ जाइए आपको 10 से 11 घंटे तक आपको अपनी cold drink या juice ठंडा मिलेगा। तो ये था हमारा रिव्यू मिल्टन के super chill 8 insulated ice pack के लिए। अगर आपको इस प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें comment कर सकते हैं। इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटी के आइकॉन को दबाइए हमारे चैनल पर आने वाले लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट के लिए।